गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि जब भी हम अपलोड करें कोई वीडियो तो नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आपको किसी का इंतज़ार ना करना पड़े। चलिए, तो GK का ये 28वां पार्ट है और हम शुरू करते हैं। प्रश्न जो आया था तो देखते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार भारत का लिंगानुपात है सेक्स रेशियो, और इसका सही आंसर है 943, 943। जनगणना 2011 के अनुसार भारत का लिंगानुपात 943। और इससे जुड़ा हुआ क्या-क्या आ सकता है, तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाले राज्य घटते क्रम में, सबसे ज़्यादा सर्वाधिक लिंगानुपात वाले, उसके बाद उससे कम, उससे कम, घटते क्रम में भी ये सवाल आता है तो उसको देखते हैं। तो सर्वाधिक लिंगानुपात भारत में केरल का है जो 1084 है, और उसके बाद तमिलनाडु है 996, 996, और उसके बाद आंध्र प्रदेश है 993, 993। तो इस तरह के प्रश्न आईएएस में भी आते हैं, पीसीएस में भी आते हैं, और समूह वगैरह में डायरेक्ट एक पॉइंट में आते हैं, सर्वाधिक लिंगानुपात, सबसे कम लिंगानुपात, इस तरह का आता है। तो सर्वाधिक लिंगानुपात घटते क्रम में केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, और न्यूनतम लिंगानुपात वाले राज्य बढ़ते क्रम में सबसे पहले सबसे कम लिंगानुपात वाले, फिर उससे कम और उससे कम। तो सबसे कम लिंगानुपात है हरियाणा का, 2011 के अनुसार, जनगणना 2011 के अनुसार हरियाणा का सबसे कम लिंगानुपात है जो 879 है। और दूसरे स्थान पे जम्मू कश्मीर है जो 889 है, 889, और तीसरे स्थान पे सिक्किम है 890। तो सबसे कम लिंगानुपात है हरियाणा, उसके बाद है जम्मू कश्मीर, उसके बाद सिक्किम। आप डिजिट भी याद रखेंगे, वो ज़्यादा ज़रूरी है। और 2021 में बदल जाएगा ये सब आंकड़े, हर 10 साल पे जनगणना होती है, ये आपको पता ही है। तो बहरहाल इसको याद कर लीजिए ताकि अंदाज़ा रहे कि किस तरह से स्टेटस चेंज होता है, क्या ट्रेंड्स क्या है, जनगणना में किस तरह के ट्रेंड्स हैं, चेंजिंग ट्रेंड्स क्या है। तो चलिए नया सवाल है, भारत में चुनाव आयोग द्वारा चुनाव प्रचार के लिए निर्धारित अवधि है। ये प्रश्न आया था।
भारत में चुनाव आयोग द्वारा चुनाव प्रचार के लिए निर्धारित अवधि है, तो इसका सही उत्तर है चौदह दिन ऑब्लिक दो सप्ताह, टू वीक्स। तो इससे जुड़ा हुआ एक एक तथ्य है जो आपको लिखना चाहिए। चुनाव क्षेत्र में चुनाव प्रचार चुनाव की तिथि से 48 घंटे पूर्व समाप्त कर दिया जाता है। चुनाव प्रचार को 48 घंटे पूर्व समाप्त किया जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, <clears throat> लिखते समय हड्डी, हाथ की हड्डी कौन सी पेन को सही स्थिति में पकड़ने में सहायक है? हाथ में कई प्रकार की हड्डियां हैं। ये सवाल आया हुआ है कि लिखते समय हाथ की कौन सी पेन को सही स्थिति में पकड़ने में, पेन को पकड़ने में सहायक है। तो एक है कार्पल्स, एक है मेटाकार्पल्स और एक है फैलेंजेस। और ऑप्शन था ये, और डी में ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो कार्पल्स, मेटाकार्पल्स और फैलेंजेस, ये तीनों हड्डियां जो है कलम को पकड़ने में सहायक होती है। कार्पल्स, मेटाकार्पल्स और फैलेंजेस। हाथ की हड्डियों के बारे में जानते हैं, कौन सी हड्डी कौन सी है। ऊपरी बाहू, ऊपरी बाही की जो हड्डी है उसको हमरस कहते हैं। और अग्रबाहु, आगे वाला जो हिस्सा है उसको रेडियो अल्ना कहते हैं, आगे वाला जो हिस्सा है। और कलाई को कार्पल्स कहते हैं, कलाई में जो हड्डी है उसको कार्पल्स कहते हैं। और हथेली की हड्डी को मेटाकार्पल्स कहते हैं। उसके बाद अंगुली की जो हड्डियां हैं उसको फैलेंजेस कहते हैं। तो एक तो हमरस है ऊपरी बाहू, उसके बाद रेडियो अल्ना और उसके बाद कार्पल्स, मेटाकार्पल्स और फैलेंजेस। तीन प्रकार की हड्डी है हथेली में, कार्पल्स, मेटाकार्पल्स और फैलेंजेस, ये तीनों ज़रूरी है। उंगलियों की हड्डियां फैलेंजेस कहलाती है और कलाई वाली कार्पल्स और हथेली वाली मेटाकार्पल्स। और पैर की हड्डी जो है उसके बारे में देखते हैं। पैर की हड्डियां, जांघ में जो हड्डी होती है उसको फीमर कहते हैं, जो आपको पता ही है सबसे बड़ी हड्डी होती है शरीर की। और सबसे छोटी हड्डी का नाम आप लोग बताएंगे। हमने पूछा था एक quiz में कि सबसे छोटी हड्डी कहाँ पे पाई जाती है, तो सबसे छोटी हड्डी का नाम आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। सबसे बड़ी हड्डी जो जांघ है, जांघ में फीमर है, ठीक है। और पिंडली है, पिंडली में जो हड्डी पाई जाती है उसको टिबिया फिबुला कहते हैं, टिबिया फिबुला। घुटना में जो हड्डी है उसको पटेला कहते हैं।
और टखना में टार्सल्स, टखना टार्सल्स। और तलवा में जो हड्डी पाई जाती है उसको मेटा टार्वल टार्सल्स कहते हैं, मेटाटार्सल्स। अब सवाल लेते हैं। तो पहला सवाल है कि आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख है? और दूसरा प्रश्न है कि 2004 में कितनी भाषाएं आठवीं अनुसूची में जुड़ी थी? और तीसरा प्रश्न, उन भाषाओं के क्या नाम हैं जो 2004 में भाषाएं आठवीं अनुसूची में जुड़ी थी? तो अब हम समाप्त करते हैं इस वीडियो का चैप्टर। अब नेक्स्ट वीडियो में फिर हम बात करेंगे। Thank you.